कर दोस्तों आप लोग को स्वागत है मेरे चैनल में, दोस्तों आप लोग ने जब भी cricket match देखा हो तो एक चीज जरूर दे होगी कि अमपायर को कोई सभी decision क्यों ना देना हो वो हमेंसे एक sign बनाता है या कोई signal देता है अमपायर कभी भी अपने कंदों में हाथ रखे cross करके तो इसका मतलब है अमपायर ने अपना decision change कर दिया गया है तो उस्तों कोई भी अमपायर बॉल को हाथ में उठाकर हवा में लहराता है मतलब आप लोग उने देखा होगा team में जैसा की screen पर दिख रहा होगा अगर ऐसे करता है तो इसका मतलब है कि नई ball लाई जाए कोई भी अमपायर अगर आपको नीचे दौनों हाथ cross में हिलाते हुए देखे तो इसका मतलब है वो ball dead ball दे दी गई है या फिर not out भी बोलते हैं उसको लेकिन अमपायर not out में जवान से भी कहता है कि वो not out है लेकिन dead ball में सिर्फ signal से ही काम चल जाता है अगर कोई भी अमपायर अपने सीधे कंधे के सामने एक हाथ खड़ा करे तो इसका मतलब है कि वो no ball है कोई भी अमपायर अपने दौनों हाथ कंधे के सीधे में खड़े करे तो इसका मतलब है ये white ball दी गई है अमपायर कभी भी आपको वो हाथ उठाते हुए दिखे और उसी कंदे पे रख ले तो इसका मतलब समझ जीजे जो रन है वो शौर्ट रन दिया गया है जो कि आपके स्कृर्ट में दिख रहा हो अगर अमपायर कभी भी पैर की तरफ इशारा करे तो इसका मतलब समझ लीजे यह लेकपाय का रन है दोस्तों अमपायर अपना सीधा हाथ खड़ा करे और हतेली को खोल के रखे तो इसका मतलब यह जो रन हुए है वो बाई के रन है इसको मतलब खुदी रन ले लिए गई है वो जैसे की बॉल बैट में नहीं लगी और जो प्लेयर्ट है उन्होंने रन पड़ चुका है दोस्तों अमपायर बॉक्स बनाए तो इसका मतलब समझ लीजिए कि उसने जो टीवी अमपायर है उसको रैफर कर दिया गया है टी सीजन के लिए कभी वह आपको नहीं घाड़ी की तरफ इशारा करता है तो इसका मतलब दो हो सकते हैं एक तो जो कि आपने दोस्तों यहां पर वीडियो कतम करते हैं अगर वीडियो पसंद आयो तो मैं चनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रू करेगा